I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to screen recording in Oppo A59 5G। So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं ओप्पो के इस डिवाइस में आप किस तरीके से Screen Recording कर सकते हैं, विद वॉइस Screen Recording कैसे करनी है, विदाउट वॉइस Screen Recording कैसे करनी है। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। So guys, without any waste time let's go start video. First of all यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन बार में जाना है, एक बार और स्वाइप कर देना है। तो यहाँ पर आपको कहीं भी Screen Recording का ऑप्शन नहीं मिलता है, तो आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। ओके, यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर एडिट टाइल्स मिल जाता है, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है, तो यहाँ से आपको इधर की ओर स्वाइप करना है और यहाँ पर देखना है Screen Recording का ऑप्शन। ओके, तो यहाँ पर एक बार और स्वाइप कर देते हैं, तो यहाँ से हमें ये सबसे लास्ट में मिल जाता है Screen Recording का ऑप्शन। तो आपको इस प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है, तो यहाँ ये ऊपर पहुँच जाता है। ऊपर पहुँचने के बाद यहाँ से सिंपली बैक चले जाएंगे एक बार। ओके, बैक जाने के बाद यहाँ पर आपको इधर की ओर स्वाइप करना है और यहाँ पर आपका ये मिल जाता है साइड में Screen Recording का ऑप्शन। तो अब आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जब फर्स्ट टाइम आप यूज करेंगे तो इस तरीके से यहाँ से अलाउ कर देना है और यहाँ से आपका ये ऑप्शन आ जाता है। ओके, तो अब आपको करना क्या है, अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपकी Screen Recording स्टार्ट हो जाती है और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपकी वॉइस की ऑप्शन आ जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर आप चाहते हैं हमारे फ़ोन में जो गेम चल रहा है या फिर कुछ भी चल रहा है उसकी वॉइस रिकॉर्ड हो, तो आप यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को ऑन कर देंगे। और आप चाहते हैं सिर्फ फ़ोन की रिकॉर्ड नहीं हो, सिर्फ हमारी वॉइस रिकॉर्ड हो, तो इसे ऑन कर देंगे। और आप चाहते हैं कि मेरे फ़ोन की और मेरी वॉइस दोनों रिकॉर्ड हो, तो आप यहाँ से दोनों ऑप्शन को ऑन कर देंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर आपकी वॉइस भी रिकॉर्ड होगी और आपके फ़ोन में जो चलेगा उसकी भी वॉइस रिकॉर्ड होगी। उसके बाद इसे कट कर देंगे, तो यहाँ से क्लिक कर देंगे तो ये कट हो जाता है इस तरीके से। ओके, तो यहाँ से दोबारा से हम स्टार्ट करते हैं। इस पर क्लिक किया और यहाँ से क्लिक कर दिया, तो यहाँ से हमारी Screen Recording स्टार्ट हो चुकी है। ओके, अब यहाँ से अगर आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर ये पॉज हो जाती है और यहाँ पर दूसरा पेज ओपन करेंगे आप। दूसरा पेज ओपन करने के बाद जहाँ से भी स्टार्ट करना चाहें दोबारा से वहीं से Screen Recording स्टार्ट हो जाती है। दोबारा से पॉज करेंगे, दोबारा से दूसरा पेज ओपन करना चाहते हैं तो दूसरा पेज ओपन करेंगे और यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो ये दोबारा से Screen Recording स्टार्ट हो जाती है। ओके, अगर आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे इस सही वाले ऑप्शन पर, इस पर क्लिक कर देंगे तो ये Screen Recording आपकी कंप्लीट हो जाती है और यहाँ से इसे इस तरीके से प्ले भी कर सकते हैं। यहाँ से प्ले करेंगे। ओके,
स्टार्ट हो चुकी है। ओके, अब यहाँ से अगर आप इसको दोबारा से वहीं से।
<clears throat> ये देखिए, तो इस तरीके से यहाँ पर आप अपने डिवाइस में Screen Recording कर सकते हैं, विद वॉइस Screen Recording कर सकते हैं। सो गाइज, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ से वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से कर देना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।